वर्क पाव अनुजी का NCIT का question number 5.17 हम यहां पर discuss कर रहे हैं क्या कहता है question में The bob A of a pendulum released from 30 degrees of vertical hits another bob B of same mass at rest on the table as shown in figure How high does the bob A rise after the collision? Neglect the size of the bob and assume the collision to be elastic यह हमारे पास A ball है यहां पर आकर इसे टकराएगी तो इसके पास जो kinetic energy होगी क्योंकि वही condition हमारे पास आ रही है कि total जो हमारे पास collision है वो elastic है तो जो इसकी kinetic energy होगी टकराने के बाद B वाले की kinetic energy वही हो जाएगी और यह A वाला आकर यहां पर stop हो जाएगा निए जो A वाला है वो क्या हो जाएगा बच्चों यहां पर आकर stop हो जाएगा ठीक है stop A और इसकी kinetic energy इसको मिलेगी और यह जितनी height तक हमारे पास उपर जाएगा वो height A के बराबर होगी यह दोनों की height जोगी वो H के बराबर हो जाएगी तो यह कह रहा है कि how high does the bob A rise बॉब A rise नहीं होगा क्यों क्यों क्योंक इलास्टिक है तो यह अपना पूरी की पूरी kinetic energy इस वाले को यहां से provide कर देगा